खोय का मुदक बनाने के लिए यहां पर हमने एक कप खोया या मावा लिया है यह घर का बना हुआ है अगर बजार को हो तो उसको आप भून लीजे तो पहले हम यहां पर देखें हमने एक कप खोया ले लिया है यह बिल्कुल सॉफ्ट है यहांतों से अच्छी तरह से मसल ले है तो आधा कप नारियल है इसको हमने कद्दू कस कर लिया है घर में ही आप बजार में जो मिलता है डेजिकेटर कोकोनट उसको भी ले सकते हैं कुछ कटे हुए ड्राइपूर्ट है इसमें काजू बदाम किस्मी से इसको भी हमने हलका सा भून लिया है अधा कप से थोड़ा सा अधिक हमने यहां पर चीनी का बूरा लिया है आपको पीसीवी चीनी भी ले सकते हैं इसको भी डाल देते हैं पंच्छा ही लाची हमने लिया है इसको भी कूट दिया है अब इसको डाल देते हैं डालके अच्छी तरह से मिलाएंगे सबी चीजों को देखिए अच्छी तरह से हमने मिला लिया है अच्छी तरह से यह देखिए बन जा रहा है यह मुदक खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है और बहुत ही जल्दी बन जाता है तो यहां पर हमने मुदक बनाने के लिए साचा लिया है मोल्ड फिर थोड़ा थोड़ा सा पोसन लेके मोल्ड में हम डालेंगे और उंगली की साथ से दबाएंगे अच्छी तरह से हमने भर दिया है अब इसको खोलते हैं कि इतना अच्छा मोदक मेरा बन के तयार हो गया है इसी तरह हम साले मोदक बनाते हैं तो यह मेरे मोदक बनके तयार हो गया है यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं अगर आप कि अच्छा में कि अच्छा में बनाते हैं